Audit नहीं पढ़ा जा रहा, Audit बेकार है, <laughs> इतना लेंदी है, इतना याद करना, कैसे पढ़ूं, कैसे रिवाइज करूं, इतने सारे चैप्टर है, FM हो जाता है, Costing हो जाता है, लेकिन Audit नहीं हो रहा है। ये प्रॉब्लम है तुम्हारी, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, ध्यान से सुन लेना। थोड़ा भावुक होकर बैठा हुआ हूँ, डांट भी लगा सकता हूँ तो सुन लेना भाई। और जिसको डांट नहीं खानी है निकल लो भाई तुम लोग। Audit नहीं हो रहा, Audit नहीं हो रहा, Audit नहीं हो रहा। मेरे पास मैसेज आ रहे हैं भाई टेलीग्राम पे, Audit नहीं हो रहा, Costing हो रही है, हाँ, FM हो रही है, हाँ, Costing और FM सुनते हाँ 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 हाँ, oh my god what a subject, मजे आ रहे हैं, गाने चल रहे हैं, सम हो रहे हैं। और Audit में एफर्ट करना पड़ रहा है ना, क्योंकि उसमें गाने सुन के तो भाई सब रीडिंग हो नहीं पाएगी। अब मेरी बात सुनो जरा ध्यान से, अगर आप लोगों की क्लासेस कंप्लीट हो गई हैं, मैं उन स्टूडेंट से स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं जिनकी क्लासेस कंप्लीट हो गई है, जिनकी नहीं हुई है उनसे बाद में चर्चा करूंगा, लेकिन अगर तुम्हारी क्लास कंप्लीट हो गई है, मैं तुम्हें एक तरीका दिखाता हूं। इधर देखो जरा, इधर देखो। सबसे पहले आप मुझे सच्ची सच्ची बताएं, क्या आप लोग Audit में इसी ऑर्डर में chapter number one, eleven, six, two and six, क्या ये चारों चैप्टर आप लोग एक दिन में रिवाइज कर सकते हैं? मुझे इसके, मुझे इसका आंसर चाहिए कमेंट बॉक्स में, हाँ या ना। अगर हाँ तो लिख दो yes we can revise four chapter in one day, लिख दो जरा, क्लासेस कंप्लीट हो गई हैं तो, राइट। इन चारों चैप्टर को अगर आप एक दिन में रिवाइज कर सकते हैं तो मुझे हाँ लिख के बताइएगा। मेरे हिसाब से कर सकते हैं कि मैं आपसे, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। Chapter 1 की revision वीडियो है 1 घंटे 40 मिनट की, Chapter 2 की revision वीडियो है 1 घंटे 3 मिनट की, Chapter नंबर 11 की revision वीडियो में सब कुछ आपको देख के बता रहा हूँ 1 घंटे 26 मिनट की, और चैप्टर नंबर हमारा दूसरा कौन सा हो गया 6, <laughs> 25 मिनट की revision वीडियो है भाई। यानी कुल मिला के मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप एक दिन में 9 से 10 घंटे निकाल लें तो आप इन चारों चैप्टर को एक दिन में रिवाइज कर सकते हैं। लेकिन यही तो सारी की सारी मुसीबत है, 9 से 10 घंटे मैं भाई मुझे स्नैपचैट पे कुत्ता भी बनना है, मुझे जो है इंस्टाग्राम पे दीदी की फोटोज भी देखनी है, लाइक भी करनी है, उनको उनको क्या बोलते हैं, क्या करना है, स्टॉक भी करना है, है ना। और उसके बाद मुझे यूट्यूब पे शॉर्ट्स, शॉर्ट्स, मुझे नॉलेज लेने की एक्टिंग भी तो करनी है, मुझे मुझे नॉलेज लेने की एक्टिंग भी तो करनी है भाई यूट्यूब पे जाके, है ना। तुम्हारे पास 9 से 10 घंटे कहां से आएंगे? जिसके साथ जेन्युइन प्रॉब्लम है ना, समझ आता है, लेकिन जो सारी सुख सुविधाओं के बावजूद भी हवाबाजी में लगा हुआ है ना भाई, भाई तुम अपने करियर की ना लगा रहे हो लंका बहुत बुरी तरीके से, और पछताओगे, याद रखना पछताओगे, बहुत बुरी तरह से पछताओगे। आप आईसीआई में लाख बुराई सही, लेकिन अपनी जिम्मेदारी तो ढंग से निभाओ। आईसीआई की चेकिंग में बहुत दिक्कत है, अपनी जिम्मेदारी तो ढंग से निभा लो। मैं ब्लेम नहीं कर रहा हूं, तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं। 9 से 10 घंटे निकालो, 4 चैप्टर कंप्लीट करो। कैसे कंप्लीट करना है वो भी बताऊंगा। ये आपके सामने एक revision वीडियो की प्लेलिस्ट है भाई। इस वीडियो, इन वीडियोस का फायदा उठाएं, फायदा, इन वीडियोस का भरपूर फायदा उठाइए। और कैसे फायदा उठाना है वो भी बताऊंगा। अभी आगे की बात बता देता हूं। 7 दिन के अंदर तुम्हारे लगभग 9 चैप्टर कंप्लीट हो सकते हैं अगर तुम चाहो तो, लेकिन चाहो तो ना।
तुम्हारी सिर्फ और सिर्फ डिजायर्स हैं, डिजर्विंग नहीं हो। इधर देखो जरा ध्यान से मेरी बात को सुनना। अब इसके बाद एक बात बताओ, ये फर्स्ट डे आपने फुल फोर्स के साथ पढ़ाई करी। मैं आपको अगले चैप्टर कौन से उठाने के लिए बोल रहा हूं, आप चैप्टर थ्री पिक करो, चैप्टर नंबर फोर पिक करो, चैप्टर नंबर थ्री को पूरा एक दिन, चैप्टर नंबर फोर को पूरा एक दिन दीजिए, पूरा एक दिन। बड़े चैप्टर है, एनाकोंडा चैप्टर है। चैप्टर थ्री की रिवीजन वीडियो वैसे सिर्फ ढाई घंटे की है, चैप्टर फोर की रिवीजन वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी, कुछ पार्ट्स मैंने बना रखी है, वो भी मान के चलो ढाई घंटे की, बट फिर भी मैंने आपको पूरा पूरा एक एक दिन दिया, पूरा पूरा एक एक दिन। क्लासेस तुम्हारी कंप्लीट हो चुकी है। तीन दिन के अंदर, तीन दिन के अंदर तुमने Audit का आधा सिलेबस कंप्लीट कर दिया। शर्म कर लो थोड़ी सी, शर्म कर लो थोड़ी सी, अगर तुमसे ये नहीं हो पा रहा तो भाई। revision videos अवेलेबल है। आज से पहले अगर आप थोड़े समय पहले जाएं भाई, इतने रिसोर्सेज भी अवेलेबल नहीं होते थे स्टूडेंट्स के पास जितने आज की डेट में अवेलेबल हैं। यार मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। आप कह रहे हो आपकी जाके आपकी जगह पे आके हार्डवर्क भी कोई और कर ले, तो तुम्हें क्या लग रहा है, मतलब तुम्हें क्या लग रहा है इसमें किसका दोष है? टीचर्स का दोष है, CA कोर्स का दोष है, आईसीआई का दोष है, सेंट्रल काउंसिल मेंबर का दोष है जो रिजल्ट आने से पहले रिजल्ट डेट बता देते हैं। किसका दोष है? तुम्हारा दोष है भाई। किसी टीचर से आप लोग पढ़ रहे हो, आज की डेट में हर टीचर revision videos प्रोवाइड कर रहा है, सारी चीजें आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा है। हम थोड़ा एक लेवल और जाते हैं, मॉक टेस्ट वगैरह प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, आपने पढ़ना ही है। एनीवेज, तो ये आपका चैप्टर थ्री और चैप्टर फोर एक एक दिन, और उसके बाद आप लोगों को और समय दे रहा हूं। चैप्टर नंबर आपका फाइव और नाइन दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं, सेवन की बात करते हैं, एट की बात करते हैं, और साथ साथ में इलेवन और साथ साथ में टेन की बात करते हैं। ये लीजिए, आपके कितने चैप्टर कंप्लीट हो गए? चार ऊपर हो गए, एक दो तीन चार पाँच, और ये पाँच हो गए। इनको भी एक एक दिन दो भाई, एक एक दिन ये डिजर्व नहीं करते हैं। फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, चैप्टर सेवन की revision वीडियो जो है वो कितने समय की है मैं आपको बता देता हूँ, एक घंटे बीस मिनट की है। चैप्टर एट की revision video, chapter eight बड़ा है, ये पूरा एक दिन डिजर्व करता है, इसकी revision वीडियो चार पाँच घंटे आपको लग जाएंगे, राइट। और उसके बाद मैं बात करता हूँ चैप्टर नंबर टेन की, तो चैप्टर नंबर टेन की revision वीडियो जो है वो आपकी है अप्रॉक्सीमेटली एक घंटे इकतालीस मिनट की। अब ये सोच के देखो, ये अगर आपने फॉलो कर लिया, ये यहाँ पे आपका आ गया एक दिन, ये आपके हो गए तीन दिन, ये आपके हो गए तीन दिन, एक प्लस तीन प्लस तीन कितना हो गया, कितना हो गया सात दिन। अगर कोई कैलकुलेशन में मिस्टेक कर रहा हूँ तो माफ कर दीजिएगा। सात दिन, मैंने तीन दिन यहाँ पे आपको एक बफर दे दिया था कि चलो अगर आपसे थ्री फोर नहीं हो पाए तो भी मैंने आपके तीन दिन दे दिया, अदरवाइज यहाँ पे दो ही होने चाहिए थे, राइट। तो अब ये सोचो छह से सात दिन में आप नौ चैप्टर कंप्लीट कर पा रहे हो, नौ चैप्टर, बचे हुए चैप्टर फाइव और नाइन उसकी भी प्लेलिस्ट में, ये रही प्लेलिस्ट, इसी के अंदर आपको वीडियो लगी हुई मिल जाएगी कैसे आपने चैप्टर नंबर फाइव देखो, how to study chapter five, लेकिन नहीं, हमसे पढ़ाई नहीं हो रही, हमसे पढ़ाई हो ही नहीं रही है। How to study chapter nine, complete detail आपको दे रखी है कि चैप्टर नाइन कैसे पढ़ना है, चैप्टर फाइव कैसे पढ़ना है, इवन चैप्टर फाइव के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बता रखे हैं, वो भी आप लोगों को जो है मैं यहाँ पे इस, इसी प्लेलिस्ट में डलवा दूंगा। लेकिन नहीं, हमसे पढ़ाई हो ही नहीं रही है, Audit तो टफ है।
भाई थोड़ा सा सोच बदलो यार, नजरिया बदलो यार, ये भी पेपर पास करना है भाई, इसमें भी अच्छे नंबर स्कोर कर रहे हैं भाई, जाओ और फोड़ो भाई। अब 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 आप लोग मुझसे चैलेंज लेके जाओ कि आप लोग जो है वो डेडिकेटेड सेवन डेज दोगे Audit को। चलो आप सेवन मत दो, आप सेवन में थक जाओगे, थक जाओगे ना आप लोग, थक जाओगे, बच्चे हो आप तो भी, है ना। आप एक काम करो, डेडिकेटेड आप तीन दिन तो दे दो, तीन दिन में आप ये चार चैप्टर और ये दो चैप्टर कंप्लीट करो बस। रिवीजन वीडियो प्ले करो, साथ साथ बोलना शुरू करो, अपने नोट से रीड करो और चैप्टर खत्म हो जाए क्वेश्चन बैंक थोड़ा सा रीड कर लो, कुछ क्वेश्चन लिखने का प्रैक्टिस कर पाओ, बहुत ही बढ़िया है भाई। हर चैप्टर से दो से तीन क्वेश्चन राइटिंग प्रैक्टिस कर लो, हो जाओगे पास। लास्ट में आरटीपी एमटीपी आएगी, हर टीचर डालेगा यूट्यूब पे, मैं नहीं, हर टीचर डालेगा भाई, हर टीचर डालेगा, वो कर लो। लेकिन नहीं, अब आप देख लो भाई, अब आप खुद से देख लो किस चीज की कमी, क्या क्या दिक्कत आ रही है Audit में। रटना, रटना है ही नहीं, पहले समझना है। जब समझ लोगे और बार बार बोल लोगे वो अपने आप दिमाग में बैठ जाएगा। आप, आप मुझे बताओ ना कहाँ प्रॉब्लम क्या है, आप मुझे बता दो कमेंट बॉक्स में, मैं आपको उसका सॉल्यूशन दे दूंगा। आप ऐसे तो हो नहीं कि पहली बार जिंदगी में कुछ लोग जो है Audit का पेपर देने जा रहे हैं, सबने दिया, सब पास हो रहे हैं भाई जो पढ़ रहे हैं। प्लीज अब, अब आप इस बात को समझें कि भाई जीवन में आगे बढ़ना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, और मेहनत करने से बचोगे तो जीवन में किसी भी क्षेत्र में, किसी भी एरिया में, किसी भी फेज में आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। एज सिंपल एज दैट. चलिए उम्मीद करता हूं इस वीडियो को आप सही सेंस में ले रहे हैं। कुछ ज़्यादा बोल दिया तो उसके लिए भाई माफ़ी दे दीजिएगा, वैसे तो मास्टर हूं, कान पकड़ के ना डंडे मार के भी बता सकता हूं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा संयम रखा मैंने, थोड़ा सा तो रखा, थोड़ा सा कंट्रोल छूटा भी, बट कोई बात नहीं। उम्मीद करता हूँ आप लोग पढ़ेंगे, फोड़ेंगे और पास होंगे, ठीक है ना। चलो ऑल द बेस्ट. कोई दिक्कत हो तो भाई बता देना कमेंट बॉक्स में। और बस यार यही है, थोड़ा सा मुझे लग रहा है डांट दिया मैंने, बट कोई बात नहीं, बड़े भाई कभी कभी डांट भी लगा सकते हैं, है ना। चलो ऑल द बेस्ट बच्चों, प्लीज़ पढ़ लो, please please, God bless you.